मेगी भेल बनाना मेगी भेल बनाने के लिए मैंने टू पैगेट्स मैगी लिया और बैगी को आप इस तरीके से तोल लिया यहां पर मैंने एक पैन रखाया गया है इसको में इसमें डाल वी हूं और इसको हम ड्राय रोस्ट करेंगे जब तक कि यह गोल्डन कलर नहीं आ जाएगा इसमें जब दीरे दीरे हमारी मैगी का कलर चेंज हो रहा है और इसको कम से कम साथ से आठ मिट लगेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर गोल्डन प्राउट होने में तो इसी तरीके से यह मिश को चलाते रहें बीच-पीच में छोड़े नहीं इसको अगर हम चोड़ देंगे तो एक जग सब कुछ ready है और अब हम बनाते हैं मैगी बेल, मैगी बेल बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है, एक पटेटो लिया है, इसको मैंने finely chopped कर लिया है, finely chopped onion, एक onion दिया है, finely chopped tomato, एक टमेटो लिया है, इसमें हम add करेंगे, salt to taste, half teaspoon red chili powder, one teaspoon chaat masala, one chopped green chili, one tablespoon lemon juice, two tablespoon यह roasted peanuts ले रही हूं मैं, इसको मैंने dry roast किया, और two tablespoon हम इसमें add करेंगे, tomato sauce, तो मैंने इसमें सब कुछ add कर दिया है, और इसको हम अच्छे से mix कर लेते हैं, यह बहुत ज़्यादा tasty भेल बनती है, और बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी, आप लोग यह जरूर से बनाएगा, और इसमें हम add कर देंगे, chopped coriander, coriander, coriander खूब सारा डालें, तो हमारी मैगी भेल तयार है, इसको हम प्लेट में निकाल ले, तो friends तयार है हमारी मैगी भेल, जो पाँच विंगर बनके तयार हो गई, यह बहुत कुरकुरी, बहुत मस्त और बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है, आप लोग यह बनाएगा, enjoy किजिए, और मुझे please comment box में बताएए, आपकी मैगी भेल कैसी बनी, मिलते हैं फिरे एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बबाए, take care, please do like, share and subscribe my channel.